हाई फ्रेंड्स वेलकम टो माई चैनल रेनुकास किचन में आप सभी का स्वागत है आज हम बनाने वाले है कैरी पन्ना कैरी पन्ना बनाने के लिए यहाँ पे हमने कच्चा कैरी लिया है इसे अच्छे से दो लेना है और इसका जो उपर का चिलका है इस तरीके से हम तोड़ा तोड़ा निकाल लेंगे अभी हम कुकर लगाएंगे कुकर में एक गलास पानी डालेंगे इसे एक सिटी के लिए हम रखेंगे अभी सभी कैरी को हम पानी में डालेंगे आप चाहो तो कैरी का चिलका पहले भी निकाल सकते हो या फिर बाद में भी निकाल सकते हो मैं यहाँ पर पहले boil करके लूँगे उसके बाद चिलका कैसे निकालना है वो आपको मैं बताऊंगे अभी इसे हम एक सिटी के लिए रखेंगे एक सिटी के बाद हम इसका चिलका निकारेंगे कुकर का एक सिटी बच चुका है अभी हम गैस ओफ कर देंगे अब कैरी को बहार निकाल लेंगे अभी हमें कैरी का चिलका निकाल लेना है देखो कितने आसानी से कैरी का चिलका निकल रहा है आप भी देख सकते हो आप चाहो तो पहले भी चिलका निकाल कर boil कर सकते हो या फिर इस तरीके से भी आप कर सकते हो अब ये कुछ जादा ही गरम है, इसको हम तंडा होने के लिए रखेंगे, उसके बाद चिलके को और बीच को अलग कर लेंगे, दोनों को अलग करने के बाद मैं आपको दिखा दोंगे अब इसमें से हमने चिलका और बीच को अलग कर लिया है इस तरीके से अब इसे हम मिक्सर में फिसेंगे अब इसमें डालेंगे शक्कर यहाँ पर मैंने इस ग्लास से दो ग्लास शक्कर लिया है अगर आप जादा मिटा यूज करते हो तो और तोड़ा अड़ कर सकते हो यहाँ पर मैंने मीडियम मिटा लिया है इस ग्लास के माप से मैंने दो ग्लास लिया है अब इसे हम पीस लेंगे बीना पानी डाले हमें पीस ना रहेगा बिल्कुल भी इसके अंदर पानी नहीं रहेगा इसमें डालेंगे इलाची पाउडर यह हमने मार्किट से नहीं करे दिये घर में जो इलाची है आपको उसी का पाउडर बनाना है यहाँ पर मैंने तीन इलाची यूज किया है इलाची को पाउडर बना कर हमें डालना रहेगा अब मिक्सर में हमने पीस लिया है आपको एक बार दिखा देते हूँ देखिए कितना सॉफ्ट हमने पीस लिया है अब इसे हम साइड में रखेंगे हमें एक बर्तन लेना है बर्तन के अंदर हमें इसे डालना है कितना गाड़ा हमेने पीस लिया है आप भी देख सकते हो अब इसके अंदर हम पानी डालेंगे जितना हमें तिकनिस चाहिए उसी के इसाब से हम पानी मिलाएंगे अगर आपको जादा पतला चाहिए तो पतला बनाई है, अगर गाडा चाहिए तो आप गाडा भी बना सकते हो, यहाँ पर मैंने कम से कम तीन ग्लास पानी योज किया है, इसमें और तोड़ा पानी डाल देते हैं, और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे, मिक्स करने पे भी यह एक्दम सा पानी के साथ मिक्स नहीं होगा, इसके लिए आपको क्या करना है, आपको हैंड ब्लैंडर या फिर आपके पास एलेक्ट्रिक ब्लैंडर होगा, तो आप उसके मदद से कर सकते हो, अभी यहाँ पर मेरे पास जो हैंड ब्लैंडर है, आपको मै किस तरीके से इसे mix करना है आपको बता देती हूँ हैंड ब्लेंडर से सिर्फ हमें दो मिनिट के लिए mix करना रहेगा ताकि पानी और आम का जो मिस्टरन है अच्छे से mix हो जाए नहीं तो क्या होगा पानी और आम का मिस्टरन दोनों अलग-अलग हो जाएगा जो गाड़ा पन जैसे दिखना चाहिए वो आपको दिखाए नहीं देगा अभी ये दो मिनिट हो चुके है अभी मैं आपको दिखा देते हूँ कितना गाड़ा है आप देख सकते हो अभी मैं इसमें डाल कर दिखा दोंगी ये देखिए कितना गाड़ा और कितना अच्छा इसे चानने की भी जुरुत नहीं है आप डाइरेक्ली पी सकते हो कैरी पन्ना बनकर रड़ी है अभी मैं आपको ग्लास में सर्फ करके बता देती हूं यहाँ पर मैंने लिया है आइस क्यूब अगर आपको आइस क्यूब पसंद नहीं है आप तंडा नहीं पीना चाते हो तो आप बरफ को स्केप कर सकते हो यहाँ पर मैंने बरफ डाला है अब इसमें डालेंगे कैरी पन्ना अब इसमें डालेंगे तोड़ा सा चाट मसाला इसमें नमक डालने की जुरूरत नहीं है क्यूंकि हमने चाट मसाला डाला हुआ है अब यह पीने के लिए रेडी है आप अपने गर पर जरूर ट्राइ कीजिए और मुझे कमेंट बॉक्स में बताईए जिन्नोंने अभी तक मेरे चैनल को सस्क्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लीजिए मिलते हैं निक्स्ट वीडियो के साथ थैंक्स वर वाचिग मैं वीडियो थैंक्य।